नमस्कार। क्या ऑनलाइन खरीदी पारंपरिक बाजार को ख़त्म कर रही है? जी हाँ, यह बहुत महत्वपूर्ण विषय है। क्या ऑनलाइन खरीदी हमारे पारंपरिक बाजार को ख़त्म कर रही है? आइए चर्चा करते हैं। आधुनिकीकरण तो बहुत ज़रूरी है, किंतु क्या ऑनलाइन खरीदी से बाजार ख़त्म होते जा रहे हैं? ऑनलाइन शॉपिंग का क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है? क्या सरकार को इस पर एक ठोस गाइडलाइन तैयार नहीं करनी चाहिए? कोरोना के बाद बाज़ारों में मंदी है, लोगों के पास काम धंधे कम हो गए हैं। ऐसे में हमारे देश में ही नहीं बल्कि दुनिया के सभी देशों में हो रहा है। भारत में तो कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा, किंतु कई विकासशील देश और यहाँ तक कि विकसित देश भी कठोर आर्थिक मंदी झेल रहे हैं। बाज़ारों में मंदी है, बाज़ारों में सन्नाटा पसरा हुआ है, जिनके पास पैसा है वही खरीद रहे कर रहे हैं। आम व्यक्ति खरीदारी से दूरी बना रहा है। कोरोना के बाद में यह स्थिति हमारे देश में नहीं, लगभग पूरे विश्व में हो रही है। आइए जानते हैं बाज़ार में मंदी कोरोना के कारण है या ऑनलाइन शॉपिंग के कारण। यह बहुत महत्वपूर्ण विषय है। देखिए, पहले हम चर्चा करते हैं ऑनलाइन शॉपिंग। ऑनलाइन शॉपिंग किस प्रकार की होती है। आज लगभग हर प्रकार की शॉपिंग ऑनलाइन हो रही है, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स हो, मोबाइल के सामान हो, घर के रोज़मर्रा के सामान हो, कपड़े, पर्दे, जूते, कंबल, टीवी, फ्रिज, मशीनें या अन्य कोई सामान, हर चीज़ ऑनलाइन सस्ते में उपलब्ध है। जिनके घर में पारंपरिक दुकान होती है उनके बच्चे भी अन्य सामान ऑनलाइन बुला रहे हैं। फिर दिक्कत क्या है? दिक्कत तो है और बहुत बड़ी दिक्कत है और पूरा बाजार समाज इससे प्रभावित हो रहा है। ऑनलाइन शॉपिंग के फ़ायदे। ऑनलाइन शॉपिंग के बहुत सारे फ़ायदे हैं। घर में हमारे पैर में पहनने वाले मोजे से लेकर सिर की टोपी, सुई से लेकर जहाज़ तक हर चीज़ ऑनलाइन मिल रहे हैं, वह भी सस्ते में। गाँव का आम व्यक्ति भी अपनी जेब के हिसाब से मोबाइल से ऑनलाइन सामान मंगा रहा है, उसका बाज़ार आने जाने का पैसा खर्च बच रहा है। इस प्रकार मनचाहे में सामान मिल रहा है, वह भी दो चार दिन में, दस दिन में घर में मिल जाता है। किसी के पास आज बाज़ार जाने का समय नहीं है। फिर समस्या किसे है? समस्या सरकार को नहीं, समस्या पूरे बाज़ार को है, पूरे समाज को है, पूरी इकोनॉमी को है।
ऑनलाइन शॉपिंग के नुकसान। ऑनलाइन शॉपिंग का फ़ायदा है तो नुकसान भी बहुत सारे हैं। जो दिखता है वह मिलता नहीं। अक्सर रंगों में, क्वालिटी में फ़र्क आ जाता है। फिर आप सामान बदलवा लेते हैं, हफ़्ते दो हफ़्ते बाद दूसरा सामान आ जाता है। अक्सर उसमें भी कोई ना कोई डिफेक्ट आता है, लेकिन लोग अक्सर उस चीज़ को वापस नहीं करके रख लेते हैं। क्यों रख लेते हैं? शर्म के कारण कि घर के लोग, रिश्तेदार, ऑफ़िस के लोग क्या बोलेंगे कि दूसरी बार भी सामान ख़राब आ गया, तो लोग उसको वापस नहीं करते। या तो एक पक्ष हो गया, दूसरा पक्ष यह भी है कि कई बार ऑनलाइन शॉपिंग में वह क्वालिटी नहीं मिलती है जो चाहिए होती है। अक्सर कुछ ना कुछ उसमें कमी आ जाती है। जैसे आप ऑनलाइन प्रिंटर मंगाया तो कोई गारंटी नहीं है कि ऑनलाइन जो प्रिंटर आ रहा है उसमें आपकी इंक ओरिजिनल होगी। हो सकता है बीच में बदली भी जाती है, हो सकता है कॉटेज डुप्लीकेट आ गई हो, इंक डुप्लीकेट आ गई हो। अगर अगर आप टेक्निकल एक्सपर्ट नहीं तो आप उस चीज़ को पकड़ नहीं सकते हैं। इसलिए जो आता है हमें उसको स्वीकार करना पड़ता है। बाज़ार से नुकसान किसको हो रहा है? जी हाँ, बाज़ार में बहुत नुकसान हो रहे हैं। उसका सबसे बड़ा कारण है बाज़ार में नकदी का ख़त्म होना। बाज़ार में ऑनलाइन शॉपिंग के कारण नकदी में कमी आ रही है। पैसा तो डिजिटल है, आ रहा है, लेकिन बाज़ार में नहीं आ रहा है। हाथ का पैसा खर्च होता है, बाज़ार में जो पैसा आता है वो बैंक में डिपॉजिट की तरह होता है, वो सरकार के पास किसी योजना में लगता है। अगर एक व्यक्ति ने सौ रुपये भी खर्च किया तो वह सौ रुपये दिन भर में दस से बारह लोगों के बीच में घूमता है और हर व्यक्ति को उसकी क्षमता के अनुसार किसी को सामान या किसी को सेवा प्रदान कराता है, किंतु बैंक का पैसा सिर्फ़ एक के पास जाता है। छोटी नकदी की कमी होना, बाज़ार में छोटी नकदी की लगभग कमी हो रही है। हर जगह पाँच सौ, दो हज़ार के नोट दिखाई देते हैं। एटीएम में भी पाँच सौ के नोट मिल रहे हैं। बाज़ार में भी छोटे जैसे रुपए, जैसे पाँच रुपये, दस रुपये, पचास रुपये बहुत मुश्किल से मिलते हैं। एटीएम भी पाँच सौ और दो हज़ार के नोट ही दे रहे हैं। इसलिए आज सभी के साथ ये दिक्कत है कि साहब खुले नहीं हैं। सीधा अकाउंट से अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाना, ऑनलाइन खरीदी के कारण पैसा सीधे बैंक से बैंक में जा रहा है। छोटा व्यापारी बड़े व्यापारी को ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर रहा है। खरीदार बड़े दुकानदार को सीधा अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर रहा है। बड़े व्यापारी उससे बड़े व्यापारी को सीधा ऑनलाइन दे रहा है। ऐसे में बाज़ार में जो छोटे दुकान वाले हैं, मज़दूर हैं, रोड के किनारे रेहड़ी लगाने वाले, कपड़े की दुकान लगाने वाले, छोटे मोटे खाने पीने की दुकान लगाने वाले, जो दिन भर में सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार रुपये तक कमा लेते थे, उनके पास पैसा नहीं है। छोटे दुकानदार लगभग लगभग तबाही की कगार पर जा पहुँचे हैं, क्योंकि हर व्यक्ति ऑनलाइन से बड़ी बड़ी खरीदी कर रहा है।
आइए हम कुछ उदाहरण से समझते हैं। कोरोना के बाद कहने को भले ही लोगों के पास में पैसे ना हो, किंतु आज हर दार्शनिक स्थल, हर टूरिस्ट स्थल में टूरिस्ट भरे पड़े हैं। सारे होटल पैक चल रहे हैं। हर वीकेंड पर शनिवार इतवार को आप देख लीजिए, पूरे होटल पैक चल रहे हैं। लोग ऑनलाइन होटल का रिजर्वेशन करवाते हैं, ऑनलाइन गाड़ी की बुकिंग करवाते हैं, रेस्टोरेंट में खाना खाते हैं उसमें ऑनलाइन बुकिंग कर देते हैं। इन स्थलों पर जाकर कुछ चीज़ खरीदना वो भी ऑनलाइन कर दिया है। हर चीज़ ऑनलाइन हो रही है। अब मान लीजिए एक परिवार ने एक ट्रिप में पचास हज़ार एक लाख रुपए खर्च किया, तो उसका मुश्किल से आठ दस से पंद्रह या बीस परसेंट ही बाज़ार में आ पा रहा है। जैसे ये गाड़ी वाले ड्राइवर के जो पेमेंट है वो ट्रांसपोर्ट वाला उसको दे देगा पैसा मजदूरी का, ड्राइवरी का। ऐसे ही जो होटल में डेली बेसिस में वेतनभोगी काम कर रहे हैं उनको पेमेंट कर देगा। तो कुल मिला के दस से बीस प्रतिशत जो पैसा इनके कुल खर्चे का हुआ वही बाज़ार में चलन में आ पाया। बाकी जो अस्सी परसेंट पैसा है वो बैंक का बैंक में ही रह गया और वो चलन में नहीं आया, मनी का रोटेशन नहीं हुआ। यह अस्सी प्रतिशत जो बाज़ार में नहीं आ पा रहा है, जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का फंसा पड़ा है, यही बाज़ार में मंदी है। अगर मान लीजिए इन होटल वालों ने हर चीज़ ऑनलाइन खरीदी, अगर ये बाज़ार में ऑनलाइन का सिस्टम नहीं होता तो बाज़ार में चाय भी खरीदते, छोटा मोटा सामान भी खरीदते, कुछ गिफ्ट सामान भी खरीदते, तो पैसा कैश देते, लेकिन वो पैसा तो आ ही नहीं रहा। इन्होंने भले ही पचास हज़ार एक लाख रुपए खर्च किया हो, लेकिन एक चाय वाले की दुकान में पाँच रुपये भी नहीं आया। इसका उपाय क्या होना चाहिए? सरकार को चाहिए कि गहन अध्ययन हो और ऑनलाइन शॉपिंग का नियम बने। देश समाज हर वर्ग से मिलकर बनता है। अगर पारंपरिक बाज़ार खत्म हो गया तो देश को बहुत नुकसान होगा। देश में असंतुलन बढ़ेगा, फिर नुकसान देश को ही होगा। सरकार को फिर से बाज़ार में लाखों करोड़ रुपए खर्च उठाने करने पड़ेंगे बाज़ार को उठाने के लिए। तो क्यों नहीं समय रहते उचित कदम उठा ले। देश में जिस प्रकार किसान, सैनिक, शिक्षक ज़रूरी है, वैसे ही दुकानदार भी ज़रूरी है। वह चाहे एक करोड़ सौ करोड़ कमाने वाला दुकानदार हो या दुकान के किनारे लगाने वाले रेहड़ी वाले हों, कपड़े वाले हों या छोटे मोटे सब्ज़ी लगाने वाले हों, यह भी उतने ही महत्वपूर्ण है, भले ये सौ दो सौ पाँच सौ रुपये दिन भर में कमाते हो। समाज सबसे मिलके बनता है। तो सरकार को हर वर्ग को देखकर चलना पड़ेगा, तभी पारंपरिक बाज़ार चलेगा। धन्यवाद।